सिंगी रामपुर, जो मशहूर है सिंगी ऋषि के प्रचलन से। कहा जाता है कि यूपी के फर्रुखाबाद ज़िले में एक गांव जिसका नाम सिंगी रामपुर है, वहां पर रहा करते थे सिंगी ऋषि। तो चलिए जानते हैं सिंगी ऋषि कौन थे और क्या है उनकी history.
तो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार नई वीडियो के साथ। तो ये वीडियो कुछ है हमारी history से रिलेट करने वाली है, हमारी ram जन्मभूमि से रिलेट करने वाली है। तो अभी मैं जिस, जो इस जगह पे खड़ा हूँ इसे सिंगी रामपुर बोलते हैं इस जगह को, क्योंकि यहाँ पर सिंगी ऋषि रहा करते थे। और history से कैसे रिलेट करती है वो मैं आपको अभी बताता हूँ। ये है लोकेशन, जो किला है बहुत पुराना, मतलब तो history से रिलेट ये ऐसे करता है कि आ, आप सबने सुना है होगा कि दशरथ जी के बारे में, आप सबने रामायण के बारे में तो ज़रूर सुना होगा और श्री रामचंद्र के बारे में सुना होगा, जिन्हें पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र भी बोला जाता है। तो उनकी जन्मभूमि से रिलेटेड कैसे है ये मैं आपको पूरी डिटेल देता हूँ। एक्चुअली में जो पहले के टाइम पे आपने सुना होगा आकाशवाणी, लाइक ब्रॉडकास्ट या ब्रॉडकास्ट लाइन जो होती है उसकी तरह होता है। तो आकाशवाणी हुई थी, दशरथ जी को पुत्र प्राप्ति के लिए यहाँ पर यज्ञ कराना था। तो आकाशवाणी हुई तो उन्हें ये बताया गया कि सिंगी रामपुर में एक सिंगी ऋषि रहते हैं, वो आपके एक यज्ञ करवाएंगे पुत्र प्राप्ति का, उससे आपको पुत्र प्राप्त होगा। तो दशरथ जी अयोध्या से यहाँ पर आए थे और यहाँ पर कुछ दिनों तक वो यज्ञ चला, सिंगी ऋषि ने वो यज्ञ किया और उसके बाद दशरथ जी को दो पुत्र प्राप्त हुए, आ, ram और लक्ष्मण। और दो ही नहीं, उनके चार पुत्र थे वैसे तो। तो लेकिन दशरथ जब पुत्र प्राप्ति का वो यज्ञ किया गया तो वो उनके पुत्र प्राप्ति के लिए था, जो रामचंद्र जी के लिए था, और वो आपको पता ही चल गया है। बाकी history और भी हैं यहाँ की, कुछ अनोखी हैं। और ये आप किला देखिए किस तरीके से बना हुआ है, बहुत बड़ा किला है ये। और मतलब उन्होंने ही नहीं, उन्होंने नहीं बनवाया, बट बहुत पुराना है, शायद किसी राजा ने बनवाया होगा। इसकी history मेरे को ज़्यादा पता नहीं है, बट मैं आपको एक बार पूरा किला दिखा देता हूँ किस तरीके से है। और यहाँ पर पास में पहले गंगा जी थी और अब तो नहीं है, और चीज़ें भी यहाँ की थोड़ी बदल गई हैं। और मैं आपको दिखाता हूँ बैक साइड से। तो भाई ये है वो किला और ये गुंबद हैं कुछ इसके, मतलब जो किले के एंट्रेंस बोले जाते हैं, और इस टाइप से कुछ है ये किला। ये मैं थोड़ा साइड की तरफ आया हुआ हूँ। ये किला पता नहीं कितना बड़ा था, मेरे को कुछ नज़र भी नहीं आ रहा। I think आगे भी कुछ इस जगह पे है, बट ये आप कुछ देख लो लोकेशन। ये कुछ सीढ़ियाँ हैं किले के ऊपर जाने के लिए। पहले मतलब रहा होगा ये बहुत बड़ा किला रहा होगा, अब तो कुछ हद से ज़्यादा ये टूट गया है समथिंग।
जब मैंने इसके बारे में पता किया था एक डेढ़ महीने पहले, तब बताते थे यहाँ पर गंगा जी थी शायद तब, या फिर कुछ टाइम पहले ही चली गई। मतलब मेरा, मैं इस चीज़ पे श्योर नहीं हूँ कि कितने टाइम से यहाँ पर गंगा जी थी या जा चुकी हैं जो भी, बट यहाँ की history बहुत यूनिक है। मतलब लोग जानते हैं श्री रामचंद्र के बारे में जानते हैं, दशरथ जी के बारे में जानते हैं, रामायण सब लोग जानते हैं, अयोध्या के बारे में तो आप जानते ही हैं। अयोध्या अभी का सबसे चर्चित विषय है, सबसे ज़्यादा जाने जाने वाला विषय है अयोध्या। और ये किले का आप देख सकते हैं इस तरीके से है। तो सबसे चर्चित विषय है अयोध्या। तो ये तो सभी जानते हैं कि ram जन्मभूमि अयोध्या ही है, बट उनकी जो पुत्र प्राप्ति, मतलब उनका जो जन्म के लिए जो पूजा करवाई थी दशरथ पुत्र प्राप्ति के लिए, तो हर किसी की अलग अलग वो होते थे। तो आकाशवाणी भी हुई थी उस टाइम कि सिंगी ऋषि ही आपका यज्ञ करवा सकते हैं, इसलिए यहाँ पर उन्हें आना पड़ा। और वो बहुत ही प्रसिद्ध जो भी है यही है यहाँ की history. कैसा लगा ये सिंगी रामपुर आप मुझे कमेंट करके बताइए। और ऐसे history हिस्टोरिकल और भी वीडियो बनाऊँ मैं, और भी ऐसी history से रिलेटेड जानकारी अगर दूँ, आप लोग चाहते हैं कि मैं और ऐसी वीडियो बनाऊँ तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताना मेरे को। तो मिलते हैं।